ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता होगा कि कल है चतुर्थी का बहुत ही विशेष दिन। विशेष क्यों है? क्योंकि ये चैत्र महीने की चतुर्थी है और इस वीडियो में पांच बहुत ही सुंदर से उपाय की बात करेंगे। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। जो पहला उपाय होगा वो होगा सुपारी वाला उपाय, जो कि आपके बच्चों के लिए है। नमक का उपाय आपको करना होगा धन संपदा अगर आपके यहाँ बहुत कम है उसके लिए, और आपको त्रिशूल वाला उपाय करना है अगर आपके यहाँ लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा होती हैं छोटी छोटी बातों को लेके। और चौथा उपाय है काजल वाला, अगर आपकी कोई विश मनोकामना बहुत अधूरी है तो वो पूरी ज़रूर होगी। सभी उपाय को बहुत ही विस्तार से प्यार से बताऊंगा, सिर्फ सुनते जाएं, समझने की कोशिश करिएगा, ठीक। चलो सबसे पहले उपाय की बात करते हैं जो कि है सुपारी का उपाय। अगर आपके बच्चों का मन पढ़ाई में नहीं लगता, इधर उधर मन उनका विचलित रहता है, भटकता रहता है, ठीक है। अब देखो हमें कौन सी चीज़ की ज़रूरत होगी, समझिएगा इस चीज़ को। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा सुपारी, है ना। हमें दो सुपारी की ज़रूरत होगी। एक चीज़ का ध्यान रखना, दो खाने वाली जो सुपारी आती है ना वो अलग आती है, पूजा पाठ वाली सुपारी अलग आती है। पूजा पाठ वाली शॉप पे जाना, किराना के स्टोर पे जाना, कहना भैया हमें पूजा करनी है, वो सुपारी हमें दे दें, तो वो आपको दे देंगे, ठीक है। दो सुपारी लेना और अपने बच्चे के साथ, आपको खुद अकेले नहीं, अपने बच्चे के साथ जहाँ पर भी भोले शंकर और माता पार्वती की फ़ोटो, मूर्ति, प्रतिमा एक साथ लगी हो, अलग अलग नहीं, चाहे फोटो में ही लगी हो, चाहे कोई मूर्ति रखी हुई हो जिसमें भोले शंकर और माता पार्वती साथ में बैठे हुए हों, वहीं पर अपने बच्चे से एक एक सुपारी महादेव के चरणों में समर्पित करना और एक समर्पित करोगे माता के चरणों में, ठीक है। जो भी बच्चा दो सुपारी यानी एक सुपारी महादेव को, एक सुपारी माता पार्वती को चतुर्थी तिथि के दिन समर्पित कर देता है, उसका दिमाग बहुत ज़्यादा तेज होता है। अगर कहीं दिमाग उसका विचलित होता है, अलग अलग जगहों पर गलत संगति में जाता है, तो वहाँ पर उसका दिमाग नहीं लगता, ठीक है। तो ये मैंने बहुत ही आसान सा उपाय बताया है आपके बच्चों के लिए, तो पहला उपाय ज़रूर करिएगा। अब हम लोग दूसरे उपाय की तरफ बढ़ते हैं जो कि है नमक वाला उपाय। आपके यहाँ अगर धन संपदा बहुत कम है, इतने लोग मैसेज करते हैं भैया हमारा कर्जा बढ़ता ही जा रहा है, क्या करें, आप इसके लिए कुछ बताएं, हमारे यहाँ माता लक्ष्मी का वास नहीं है, ठीक है। देखो कौन सी चीज़ की ज़रूरत होगी, सिर्फ समझते जाएं, सुनिए कौन सी चीज़ की ज़रूरत होगी। कहोगे भैया ये क्या है स्क्रीन पर, तो ये है खड़ा नमक, सफ़ेद वाला खड़ा नमक। किसी भी बड़े किराना स्टोर, छोटे दुकान पे नहीं, बड़े किराना स्टोर पे जाना, उनसे कहना भैया पाँच रुपए का हमें नमक दे दो, तो आपको बहुत सारा दे देंगे। उसमें से आप एक नमक का टुकड़ा ले लेना, ठीक है। आगे बढ़ें, फिर आपको ज़रूरत होगी इस तरीके से फिटकरी की। जो लोग शेविंग कराते हैं ना, वो जब शेविंग के बाद फिटकरी नहीं लगवाते हैं तो वही फिटकरी है। तो एक बड़ी सी फिटकरी लेना, इसके दो टुकड़े कर लेना, ठीक है। दो टुकड़े फिटकरी के ले लेना, एक खड़ा नमक लेना। साथ ही साथ आपको ज़रूरत होगी सात इस तरीके से कपूर के टुकड़ों की, जो गोल वाला कपूर नहीं आता है उसके सात टुकड़े ले लेना।
अब देखो इस तरीके से लेना होगा आपको कांच की कटोरी, आपको स्टील की कटोरी यहाँ पे नहीं लेना है, आपको कांच की कटोरी लेना और जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई, एक नमक का टुकड़ा, दो फिटकरी और सात नमक के टुकड़े आपको इसमें डाल देने हैं, ठीक है। डालने के बाद आप इसको ढक देना। ढकने के बाद जहाँ पर भी आप अपने घर में पैसे रखते हैं, चाहे जेवर रखते हो, कुछ भी रखते हो, जहाँ तिजोरी हो आपकी, उसमें ले जा करके उस कटोरी को रख देना और हर पंद्रह दिन पर आपको उसके अंदर का जो सामान होगा वो चेंज करते रहना। कहोगे भैया उसके अंदर का सामान करेंगे क्या, तो किसी भी पेड़ वगैरह के नीचे ले जा करके डाल देना, लेकिन याद से हर पंद्रह दिन पे आप चेंज करना। अब यहीं पर बहुत लोग कहेंगे भैया क्या दुकान पे रख सकते हैं क्या, तो जी हाँ आप रख सकते हैं। अगर आपकी शॉप नहीं चलती, दुकान पे कस्टमर नहीं आ रहे हैं, आप परेशान हो कि आपका धंधा नहीं चल रहा है, तो आप अपने शॉप पे जहाँ पे गल्ला हो या फिर दुकान में कहीं पर भी उस कटोरी को रख सकते हैं, ठीक है। तो ये आप उपाय को करिएगा, आपके घर में हमेशा माता लक्ष्मी का वास बना रहेगा। सुबह करना चाहें सुबह कर लें, शाम को करना चाहें तो आप शाम को भी कर सकते हैं, ठीक। चलो दो उपाय की तो बात हमने यहाँ पर कर ली है। अब हम लोग तीसरे उपाय की तरफ बढ़ते हैं जो कि है त्रिशूल वाला उपाय। और ये त्रिशूल का उपाय आपके घर में अगर छोटी छोटी बातों को लेकर ना बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ होती हैं तो इस उपाय को आपको ज़रूर करना चाहिए। लेकिन बताऊँगा इस पूरे उपाय को पूरे उपाय को, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलो एक पॉइंट हमारा बच गया है, धन प्राप्ति का एक छोटा सा उपाय और है जो कि चतुर्थी के दिन किया जाता है, वो आपको यहीं पर बता दे रहा हूँ। उसके बाद लड़ाई वाले पे चलते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर आपको महादेव का एक छोटा सा मंदिर दिख रहा है, दिख रहा है ना। क्या करना होगा, जो भी व्यक्ति शाम के टाइम पर प्रदोष काल में चतुर्थी के दिन, सुनिएगा जो बोल रहा हूँ, जो भी व्यक्ति शाम के टाइम पर चतुर्थी तिथि के दिन भोलेनाथ के मंदिर में ले जाकर के कुबेर भगवान के नाम का दीपक लगा देता है, उसके घर में कभी भी धन संपदा की कमी नहीं होती। अब कुबेर भगवान के नाम का जब दीपक लगाओगे तो दीपक आपको गोल बत्ती का नहीं लगाना है, आपको लंबी बत्ती का लगाना है। कहोगे भैया कुबेर दे, तो देवता है और देवता को गोल बत्ती लगती है, आप क्यों कह रहे हो कि लंबी बत्ती लगेगी? देखो इसके पीछे भी कुछ कारण होते हैं। जब भी हमें किसी चीज़ में बढ़ोतरी करनी होती है, इंक्रीमेंट करना होता है, तो वहाँ पर हमें लंबी बत्ती का दिया। जैसे माता लक्ष्मी के नाम का लगाना हो तो लंबी बत्ती का दिया, क्योंकि हमें बढ़ोतरी चाहिए ना लक्ष्मी में, तो हमको इसे लंबी बत्ती का दिया। कुबेर भगवान को लगाना है तो किसके नाम का दिया, हमें लंबी बत्ती का दिया। तो इसलिए आपको लंबी बत्ती का दिया कुबेर भगवान के नाम का शाम के टाइम पे चतुर्थी तिथि के दिन लगाना चाहिए, ठीक है। तो हमने धन संपदा की बात यहाँ पे कर ली है। अब तीसरा जो उपाय है लड़ाई वाला, सुन लो। देखो स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर आपको एक तांबे का लोटा दिख रहा है। एक तांबे का लोटा लेना, इसमें आप अपने घर से जल भरना, ठीक है। जल सिर्फ और सिर्फ जल भरना है, कुछ और डालने की ज़रूरत ही नहीं है। जल भर लिया और उसके बाद इस जल को लेके पहुंच जाओगे कहाँ पे, महादेव के शिवलिंग के पास।
आपको वहाँ पर खड़े होना होगा, किधर मुँह करके, नॉर्थ डायरेक्शन यानी कि उत्तर दिशा की तरफ, और एक लोटा शुद्ध जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए जल चढ़ाओगे, जल जलाधारी से बहता हुआ नीचे गिरेगा। आपको इस जल को ज़्यादा गिरने नहीं देना है, आपको रोक लेना है। थोड़ा सा जल जितना भी आपके इस कलश में रुक पाए आप रोक लेना। रोकने के बाद क्या करोगे, कोई सा भी आपके जो भी मंदिर होगा ना वहाँ पे महादेव का, वहाँ पर देखो त्रिशूल होगा महादेव का, तो आपको क्या करना होगा, उस लोटे में, उस कलश के अंदर अपनी ये तीन उंगलियां आपको डालनी होंगी और डाल करके आपको यहाँ पर त्रिशूल के ऊपर उन तीन उंगलियों का हाथ एक बार फेर देना है, ठीक है। यानी कि जो जल आपके कलश में है अपनी इन तीन उंगलियों से जल त्रिशूल पे लगा देना और इस कलश का जल लेके चले जाना आप अपने घर पे, और घर पे पूरे घर में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए उस जल को छींट देना। त्रिशूल को के अगर आप अपने घर पे छींट देंगे ना तो कभी भी आपके घर में लड़ाई झगड़े नहीं होंगे। बहुत सारे घर तो मैंने ऐसे भी देखे हैं, लोग मुझे बताते हैं फ़ोन करके, भैया हमने सिर्फ जो है थोड़ा सा दाल में नमक कम हो गया तो पूरा का पूरा थाली उठा के फेंक दिया। बताओ, ऐसे भी घर हैं आज के टाइम पे। तो अगर ऐसी कोई सिचुएशन आपके घर में ना तो वो धीरे धीरे करके ख़त्म होगी। इस काम को करना शुरू कर दें, ठीक है। तो ये हमने लड़ाई वाली बात कर ली है। एक और लड़ाई का बात यहाँ पे बताऊंगा, अगर आप कर लोगे ना तो ये आपको पूरी ज़िंदगी आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी। दूसरा उपाय भी आप लड़ाई वाला सुन लो, ठीक है। देखो क्या ज़रूरत होगी, आपको लेना होगा शहद। ये उपाय मैंने परसों बताया, लेकिन आप आज आपको याद दिला दे रहा हूँ, ज़रूर कर लीजिएगा, बहुत इफेक्टिव उपाय है, ठीक है। शहद दिख रहा है ना आपको, एक छोटी सी कटोरी में शहद ले लेना, ठीक है। और इस कटोरी में शहद लेने के बाद आपको एक चुटकी इसमें लाल चंदन, कोई और चंदन चलेगा ही नहीं, सूखा लाल चंदन ले लो चाहे गीला लाल चंदन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। लाल चंदन को कटोरी में डालना शहद वाली और अपनी उंगलियों से अच्छे तरीके से मिला देना, ठीक है। मिलाने के बाद उस कटोरी को लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास। सुबह जाना चाहो सुबह चले जाओ, शाम को जाना चाहो शाम को जाओ। अब उस शहद और लाल चंदन का जो लेपन होगा, ये जो आपको हस्त कमल माता का दिख रहा है, यहीं पर आपको अच्छे तरीके से लेपन करना होगा शहद और लाल चंदन वाला, ठीक है। लेपन करना और माता से यहाँ पर दो मिनट तक बैठ करके प्रार्थना करना, देखते देखते शिवलिंग को, महादेव माता हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ होती हैं, ये व्यक्ति ने हमें परेशान कर रखा है, छोटी छोटी बातों को लेकर हमेशा लड़ता रहता है, गलत संगति में है, कुछ भी करके आप इसको सही कर दो, ठीक है। इस तरीके से प्रार्थना करना और एक लोटा शुद्ध जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित कर देना। आपके यहाँ कभी भी लड़ाई होगी ही नहीं, ठीक है। ये बहुत ही इफेक्टिव उपाय था, इसलिए फिर से याद दिला दिया आपको, ठीक। चलो अब यहाँ पर हमने ये बात तो कर ली है। अब यहाँ पर तीन बहुत ही अच्छे अच्छे उपाय की बात हमने कर ली है। अब चौथे उपाय की बात करते हैं जो कि है हमारी मनोकामना पूर्ति के लिए। कहाँ गया, हाँ जी देखो चौथा उपाय है जो कि है काजल वाला उपाय। अगर आपकी कोई विश मनोकामना अधूरी है, पूरी ही नहीं हो रही है, तो अब इस शनिवार के दिन आपकी इच्छा पूरी ज़रूर होगी, ठीक है। देखो क्या करना होगा, इस तरीके से शहद की एक छोटी सी डिब्बी लेना, मार्केट में जाना, आपको आठ से दस रुपये में एक छोटी सी डिब्बी काजल की मिल जाएगी, आपको बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मार्केट से ले लिया आठ से दस रुपये में, उसके बाद लेकर के आना। जो भी व्यक्ति आपके घर में चाहे तो बीमार हो या फिर उसकी कोई विश मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, या फिर उसके जीवन में आए दिन कष्ट ही आ रहे हैं, कुछ भी करता है उसका काम होता ही नहीं है, क्या करोगे? उसके सर पर, मतलब सर पर कहने का मतलब उसके सर इस तरीके से जैसे मैं घुमा रहा हूँ ना, इक्कीस बार, कितने बार? इक्कीस टाइम्स उसी काजल की डिब्बी को अपने हाथ में लेकर के आप घुमा लेना क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जिस दिशा में घड़ी घूमती है उस दिशा में इक्कीस बार आप घुमा लेना, ठीक है। किसका नाम लेके घुमाओगे? काशी विश्वनाथ का नाम लेके, भगवान काशी विश्वनाथ महादेव का नाम लेके आपको इक्कीस बार काजल की डिब्बी को घुमाना होगा। उसके बाद उस काजल की डिब्बी को किसी भी पेड़ के नीचे, कोई सा भी पेड़ आपके घर के आसपास हरा भरा हो, वहां पर ले जा करके छोटा सा गड्ढा वहां पर करेंगे और उस काजल की डिब्बी को किसका नाम लेके, काशी विश्वनाथ महादेव का नाम लेके आपको उसमें दबा देना है। दबाने के बाद वहां पर प्रार्थना करनी है, महादेव मेरे घर का ये व्यक्ति है, उसकी मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, हमेशा बीमार रहता है, कुछ भी करके मुझे नहीं पता, आप उसकी इस कामना को पूरा ज़रूर कर दें, उसको अच्छा कर दीजिए, ठीक है। इस तरीके से प्रार्थना करना। प्रार्थना करने के बाद जब आप घर की तरफ वापस आ रहे हो, ध्यान से सुनिएगा, जब आप अपने घर की तरफ वापस आ रहे हो तो पीछे मुड़ के फिर आपको नहीं देखना है। अगर आपने पीछे मुड़ के देख लिया ना तो फिर उस उपाय का मतलब खत्म हो जाएगा, ठीक। आपको सीधा वहाँ से उठना है और अपने घर की तरफ चले जाना है। ये बहुत ही आसान सा उपाय था काजल वाला, लेकिन इस उपाय को कोई ज़रूरी नहीं कि आप चतुर्थी तिथि के दिन करें। काजल वाला जो उपाय है आपको शनिवार के दिन करना होगा और कल है चतुर्थी और साथ ही साथ शनिवार का दिन साथ में पड़ रहा है, तो इस उपाय को ज़रूर करिएगा। थोड़ी सी वीडियो ज़रूर बड़ी बनी है लेकिन समझाना भी बहुत ज़रूरी था। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।